सीख देने वाली कहानी। किसान सालों से बहुत मेहनत करके फसल लगाता, पर जब काटने की बारी आती तब पानी गिर जाता या फिर ओले पड़ जाते और आधी फसल खराब हो जाती। इस बात से परेशान होकर किसान भगवान के पास गया और कहने लगा, आपको किसानी का कुछ भी ज्ञान नहीं है। आपको पता ही नहीं है कब पानी गिराना है और कब धूप निकालनी है और कब मौसम ठंडा रखना है और कब गर्म रखना है। अगर आप मेरे हिसाब से सब करें तो आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते कि फसल कितनी अच्छी निकलेगी। भगवान मुस्कुराए और किसान को शक्ति दे दी और कहा, जब तुम्हारी फसल निकले तब मेरे पास आना। किसान बहुत खुश हुआ और मन में यह सोचते हुए गया, अब देखो मैं बताऊंगा कि कैसे किसानी के लिए मौसम लाया जाता है। अब पूरे समय किसान को जैसा लगता वैसा ही वह पानी गिराता, धूप निकालता और ठंड लाता। देखते देखते किसान की फसल बहुत शानदार हो गई। ऐसा लग रहा था जैसे इससे पहले कभी इतनी अच्छी फसल लगी ही ना हो। इस बात से किसान बहुत खुश हुआ और कुछ ही दिनों में फसल काटने का समय आ गया। जब किसान ने फसल काटी तो वह चौंक गया। उसने देखा फसल में तो दाने ही नहीं हैं और जो कुछ भी दाने हैं वह बहुत कमज़ोर हैं। इस बात से परेशान होकर किसान फिर भगवान के पास पहुंचा और अपनी समस्या बताई। भगवान ने किसान से कहा, जब तुम्हारी फसल ने संघर्ष ही नहीं किया तो उसमें अच्छे दाने कहाँ से आएंगे। उस फसल ने ना आंधी की मार सही, ना ओलों की और ना ही खराब मौसम की। एक अच्छी फसल के लिए संघर्ष करना बहुत ज़रूरी है। किसान को अपनी गलती समझ में आ गई और वह भगवान से माफ़ी मांगकर वापस आ गया और फिर उसने दोबारा कभी खराब मौसम की शिकायत नहीं की। शिक्षा इस सीख देने वाली कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि बिना संघर्ष के जीवन में सफलता नहीं मिलती। जब हम मेहनत करते हैं और परिणाम अपने हिसाब के नहीं मिलते तब हमें संयम रखना चाहिए और निरंतर मेहनत करते रहना चाहिए। धन्यवाद। Please like and subscribe my channel.